आप सभी का स्वागत है Tiwari Academy में। कैसे हैं आप लोग? मुझे उम्मीद है कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और जहाँ भी हैं वहाँ पर कर रहे होंगे खूब सारे मज़े, है ना? तो चलिए शुरू करते हैं हमारे आज के इस वीडियो को और बात करते हैं कि आज हम इस वीडियो में क्या देखने वाले हैं। तो मैं आपको बता दूं कि हम आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं आपकी कक्षा पाँच यानी क्लास फिफ्थ में ईवीएस यानी पर्यावरण अध्ययन के चैप्टर टू यानी अध्याय दो की। आप जैसा कि स्क्रीन पर देख सकते हैं, इस चैप्टर का नाम है क्या? कहानी सँपेरों की। तो चलिए देखते हैं कि आखिर क्या कुछ खास है इस अध्याय में, इस चैप्टर में, इस वीडियो में हमारे जानने के लायक। सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है कि मैं हूँ आर्यनाथ। तो यानी आर्यनाथ अपने बारे में कुछ बता रहा है, है ना? क्या बता रहा है, चलिए मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले पैराग्राफ में शुरुआती लाइन में ये लिखा है कि आपको जानकर हैरानी होगी। देखिए मैं अंडरलाइन करता हूँ, आप देखिएगा। तुम्हें जानकर हैरानी होगी कि मैं ऐसा कुछ कर सकता हूँ जो तुम में से शायद ही कोई कर सकता हो, है ना? अब ये लाइन सुन के और चैप्टर का नाम सुन के थोड़ा-थोड़ा कुछ हमारे समझ में आ रहा है, है ना? चैप्टर का नाम है कहानी सँपेरों की। आपको पता है ना सपेरे हम किन्हें कहते हैं? जो सांपों को पकड़ते हैं, है ना? उन्हें क्या कहा जाता है? सपेरा कहा जाता है। और भी वो क्या-क्या करते हैं, ये सब कुछ हमें इस अध्याय में शायद पता चलने वाला है, ठीक है ना? तो इसीलिए आर्यनाथ ये कह रहा है कि मैं हूँ आर्यनाथ और आपको हैरानी इस बात पर होगी कि जो मैं कर सकता हूँ वो तुम में से शायद ही कोई कर सकता होगा। अब आगे आर्यनाथ हमसे पूछता है कि जानते हो क्या? तो वो कहता है कि मैं बीन बजा सकता हूँ। हो गए ना हैरान? हाँ, मैं सांपों को अपनी बीन की धुन पर नचा सकता हूँ। यह कला मैंने अपने लोगों से सीखी है। हमारे लोगों को कालबेलिया कहते हैं। अब यहाँ पर दो बातें हैं। पहली बात यह है कि अक्सर हमारे घर में जो काम किया जाता है वो काम हम बच्चे जब बड़े होते हैं तो अपने आप सीख जाते हैं, है ना? जैसे हमारे पापा के पास में अगर कार है, है ना, हमारे घर में कार है, तो हम जैसे धीरे धीरे बड़े होते हैं हम कार चलाना सीख जाते हैं, है कि नहीं? तो वैसे ही जो आर्यनाथ है उसके परिवार में लोग बीन बजाया करते होंगे और उसने अपने लोगों से ये कला सीख ली। कौन सी कला? बीन बजाने की। अच्छा, उसने जिन लोगों की अभी बात की है उनका नाम भी बताया है। वो कहता है कि हमारे लोगों को क्या कहते हैं? कालबेलिया, है ना? तो अगर आपसे पूछा जाए कि आर्यनाथ जिन लोगों से कला सीखा था वो लोग कौन से हैं, क्या नाम है उनका, तो आप बता देंगे कि वो कालबेलिया है, है ना? इसके बाद में आगे आर्यनाथ बताता है कि मेरे दादा रोशन नाथ जी हमारी जाति में बहुत मशहूर थे। वे बहुत आसानी से खतरनाक और जहरीले सांपों को पकड़ लेते थे। वे मुझे कई बार अपने बीते दिनों के किस्से अभी भी सुनाते हैं। आओ तुम भी सुनो उनकी कहानी, उन्हीं की जुबानी। तो अब आर्यनाथ हमसे कह रहा है कि उनके दादा का नाम रोशननाथ है और वो जो है वो और भी ज़्यादा अपनी इस कला में माहिर थे। वो जहरीले जहरीले ख़तरनाक ख़तरनाक सांपों को बड़ी आसानी से पकड़ लिया करते थे। और होता है ना, आपने भी देखा होगा कभी दादाजी दा, दादी घर के कोई बड़े बुज़ुर्ग लोग हैं वो अपने किस्से कभी कभी सुना दिया करते हैं, है ना? तो बड़ा मज़ा आता है सुनने में। तो आर्यनाथ के दादाजी रोशननाथ का एक किस्सा वो हमें भी सुनाना चाहते हैं। चलिए देखते हैं। किस्से का नाम रखा है यादें दादाजी की। तो चलिए मैं एक काम करता हूँ, रोशन नाथ की तरफ से यानी आर्यनाथ के दादा की तरफ से किस्सा जो है सुनाता हूँ, ध्यान से सुनिएगा। तो आर्यनाथ कहता है कि मेरे दादा परदादा सभी सपेरे थे। आर्यनाथ नहीं, रोशननाथ कह रहे हैं, ठीक है। हमारी ज़िंदगी सांपों से ही जुड़ी रही। कंधे पर कावड़ जैसी पिटारी लटकाए हम एक गांव से दूसरे गांव घूमते। हम जहां भी जाते हमें देखकर लोगों की भीड़ इकट्ठी हो जाती। फिर हम पिटारी में रखी बांस की टोकरी में से निकालते अपने प्यारे सांप। सांपों का नाच देख लेने के बाद भी लोग वहीं रुके रहते। उन्हें पता होता कि हमारे टिन के डब्बे में उनके कई रोगों की दवा होगी। ये सभी जड़ी बूटियां हम जंगल से इकट्ठी करते। मैंने भी ये सब अपने दादाजी से सीखा। मुझे अच्छा लगता कि जहाँ डॉक्टर नहीं है वहाँ भी मैं अपनी दवाइयों से लोगों की कुछ मदद कर पाता। दवाइयों के बदले लोग हमें कभी अनाज दे देते तो कभी पैसे। बस इसी तरह गुजर बसर हो जाती। कई बार मुझे ऐसे घरों में भी बुलाया जाता जहाँ किसी को सांप ने काटा हो। तब मैं सांप के डंक के निशान से यह जानने की कोशिश करता कि किस सांप ने काटा है। उसे मैं सांप के काटने की दवा दे देता। पर मैं हमेशा समय पर नहीं पहुंच पाया हूँ। जानते हो ना, कुछ सांप ऐसे भी होते हैं जिनके काटते ही जान चली जाती है, पर ज़्यादातर सांप जहरीले नहीं होते। कभी कभी जब कोई किसान सांप सांप चिल्लाता हुआ भागा आता, तब मैं ही उस सांप को पकड़ता। आखिरकार मैं बचपन से ही सांप पकड़ना जानता हूँ। वे बहुत बढ़िया दिन थे। लोगों की हम बहुत मदद कर पाते थे। लोग भी हमारी बहुत इज्जत करते थे। आजकल की तरह नहीं था। अब तो मनोरंजन के लिए ज़्यादातर लोग टीवी देखते हैं। जब मैं बड़ा हुआ तो मेरे पिताजी ने मुझे सांप के डसने वाले दांत निकालने सिखाए। जहरीले सांप की जहर की नली बंद करना भी सिखाया।
तो दोस्तों, आपने सुना रोशननाथ यानी आर्यनाथ के दादाजी का एक किस्सा, है ना? कितनी अच्छी बातें बताई उन्होंने। उन्होंने ये भी बताया कि वो कैसे जड़ी बूटियाँ लेकर जाते थे जंगल से और लोगों की मदद करते थे, उनकी सहायता करते थे। उन जगहों पर भी वे पहुँचते थे अपनी बूटियाँ लेकर, जड़ी लेकर, जहाँ पर डॉक्टर उपलब्ध कई बार नहीं होते थे, वैद्य उपलब्ध नहीं होते थे। और उन्होंने ये भी बताया कि किस तरह से उनके दादाजी ने, उनके बड़े, उनके पिताजी ने उन्हें किस तरह से सांपों के दांत निकालना और उनकी जहर की नली बंद करना, ये सब सिखाया, है ना? तो अब आगे बढ़ते हैं और आ जाते हैं इस वीडियो के सबसे इंटरेस्टिंग हिस्से पर। इंटरेस्टिंग हिस्सा यानी एक ऐसा हिस्सा जिसको देखकर हमारा जो, हमारी जो धड़कनें हैं उनमें रोमांच जाग जाता है। हम चाहते हैं कि हम हर प्रश्न का उत्तर बस यूं ही फटाफट से दे दें, है ना? क्योंकि जब हम किसी पाठ को पढ़ते हैं, है ना, किसी कहानी को समझते हैं, तो प्रश्न के उत्तर देने का तो मज़ा ही कुछ और होता है, है ना? तो चलिए दोस्त, अब हम प्रश्न का उत्तर देने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे लिखा है, बताओ क्या तुमने कभी किसी को बीन बजाते देखा है? और अगर देखा है तो बताओ कहाँ देखा है? तो चलो मैं आपको बताता हूँ मेरे बारे में। मैंने ना एक बार अपने गांव में सपेरे को आकर के बीन बजाते देखा था। दरअसल सब लोग झुंड में इकट्ठा होकर उसे देख रहे थे। वो एक चौराहे पर बीन बजा रहा था और सब लोगों को बड़ा मज़ा आ रहा था उसे देखने में। फिर आगे लिखा है, क्या तुमने कभी सांप देखा है? और अगर देखा है तो कहाँ पर? तो मैं आपको बता दूं कि एक बार ना मेरे मोहल्ले में सांप निकला था, मेरे घर के बगल वाले घर के पास। तो वहाँ पर मैंने सांप को देखा था और कई बार मैंने सपेरों के पास भी सांप को देखा है। और इतना ही नहीं, कई बार ऐसा होता है ना कि बारिश के मौसम मौसम में नालों में, तालाबों में पानी भर जाता है, तो मैंने एक बार पानी में भी सांप को देखा था। आपने भी देखा होगा, है ना? तो आप भी अपने उत्तर में अपना अनुभव लिखिएगा कि आपने कहाँ देखा था, ठीक है? फिर आगे अगला प्रश्न है, क्या तुम्हें उससे डर लगा? और अगर लगा तो क्यों? तो मैं आपको बता दूं कि मुझे तो बहुत डर लगा था। कारण ये है कि सांप के काटने से शरीर में जहर फैल जाता है, है ना? तो इसीलिए मैं डर गया था। फिर इसके बाद लिखा है, तुम्हें क्या लगता है सभी सांप जहरीले होते हैं? तो मैं आपको बताऊं कि सभी सांप जहरीले होते हैं ऐसा कह सकते हैं, कुछ सांप जहरीले होते हैं ना। अभी जैसा कि हमने इस कहानी में पढ़ा आर्यनाथ रोशननाथ के बारे में, हमें पता चला कि कुछ ही सांप हैं जो जहरीले होते हैं, सब सांप जहरीले नहीं होते। फिर आगे लिखा है, तुमने पिछले पाठ में पढ़ा कि सांप के बाहरी कान नहीं होते, है ना? हमने अध्याय एक में देखा था। अब सोचो, क्या वह बीन की धुन सुन पाता होगा या फिर बीन के हिलने से ही वह नाचता हो?
नाचता होगा। तो मैं आपको बता दूं कि असल में ना सांप नहीं सुन पाते, ये हमने पिछले अध्याय में देखा था, है कि नहीं? क्योंकि उनके बाहरी कान नहीं होते, है ना। लेकिन मैं आपको बताऊं कि जो बीन हिलती है उसके अनुसार वो अपना सिर हिलाता है और उसे ही लोग कहते हैं कि वो नाचता है। लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं कि वो ना कंपन को भी महसूस कर सकता है। ये भी हमने पिछले अध्याय में देखा था, आपको याद होगा, है ना, वाइब्रेशंस को। अब आगे लिखा है, अब हम क्या करें। तो अभी भी उसके दादाजी कह रहे हैं, आर्यनाथ, तुम्हारे पिताजी बहुत छोटी उम्र से ही मेरे साथ गांव-गांव घूमा करते थे। उन्होंने बीन बजाना अपने आप ही सीख लिया था। आज की सोचूं तो बहुत परेशानी होती है। सरकार ने कानून बना दिया है कि ना तो कोई जंगली जानवरों को पकड़ सकता है और ना ही उन्हें अपने आसपास रख सकता है। कुछ लोग जानवरों को मारते हैं और उनकी खाल ऊंचे दामों में बेचते हैं, इसीलिए ऐसा कानून बनाया गया। पर ऐसे कानून बनाने से हमारी रोज़ी रोटी का क्या होगा? हम सपेरों ने कभी भी सांपों को नहीं मारा, ना ही कभी उनकी खाल बेची। कुछ लोग कहते हैं कि हम सांपों को बुरी हालत में रखते हैं, चाहे तो हम भी सांपों को मारकर खूब पैसा कमा सकते थे, तब हमारी ज़िंदगी इतनी मुश्किल भरी न होती। सांपों को मारने की बात तो दूर, ये तो हमारी पूंजी है जो हम अपनी आने वाली पीढ़ी को सौंपते हैं। सांपों को तो हम अपनी बेटियों को शादी में तोहफे के रूप में भी देते हैं। हमारे कालबेलिया नाच में भी सांप जैसी मुद्राएं होती हैं। आर्यनाथ, तुम्हें अपने लिए अलग तरह की ज़िंदगी सोचनी पड़ेगी। तुम भी अपने पिताजी की तरह बीन बजाने में माहिर हो। तुम अपने साथियों के साथ मिलकर एक बीन पार्टी बनाकर लोगों का मनोरंजन कर सकते हो। पर तुम पीढ़ियों से मिले सांपों के इस ज्ञान को व्यर्थ न गंवाना। तुम शहरों और गांवों के बच्चों को बताना कि सांपों से न तो डरने की ज़रूरत है और ना ही नफरत करने की। उन्हें सिखाना कि कैसे जहरीले सांपों को पहचानना है। उन्हें यह भी बताना कि सांप तो किसान के दोस्त हैं, सांप न हो तो खेतों में फसलों को चूहों से कौन बचाएगा। अब तुम उन सभी बच्चों को मेरी यह कहानी सुनाना, अपनी ज़िंदगी की एक नई कहानी भी बनाना अपने पोते पोती को सुनाने के लिए, है ना। तो चलिए, अभी हमने देखा कि कैसे रोशननाथ ने अपने पोते आर्यनाथ से ये सारी प्यारी प्यारी अच्छी अच्छी बातें कही, है ना। कैसे उन्होंने अपनी दुख, अपनी चिंताएं व्यक्त की और कैसे उन्होंने अपने पोते को प्रेरित किया कि आगे उसे क्या अच्छा काम करना है, है ना। बड़े लोगों की यही खास बात होती है। बड़े लोग अक्सर अपने संस्कारों से, अपने अनुभवों से, अपने ज्ञान से अपने से छोटों का हमेशा मार्गदर्शन करते हैं, उन्हें अच्छी अच्छी बातें सिखाते हैं, है ना। चलिए अब आ गए हैं वीडियो के हम एक अगले हिस्से पर। यहाँ लिखा है, लिखो, क्या तुमने कभी जानवरों के खेल या नाच होते देखे हैं, जैसे सर्कस में, सड़क पर, पार्क में?
तो प्रश्न पूछा है कि कब और कहाँ देखा। तो मैं आपको बता दूं कि जब मैं छोटा था ना, तो मेरे गांव में एक सर्कस आया था। मैं वहाँ गया था, तब मैंने वहाँ पर जानवरों के खेल को देखा था। आपको पता है उस समय मैं कक्षा चार में था। इसके बाद लिखा है किस जानवर का खेल देखा। तो मैं आपको बताऊं कि बहुत सारे जानवर थे, उनमें से एक भालू भी था। ठीक है। फिर आगे लिखा है जानवरों के प्रति लोगों का क्या व्यवहार था। तो मैं आपको बताऊं कि हर व्यक्ति जो मेरे आसपास बैठा था वो उनके बारे में अच्छी अच्छी बातें ही कर रहा था, यानी लोगों का व्यवहार जानवरों के प्रति अच्छा था। फिर आगे लिखा, क्या कोई जानवर को परेशान भी कर रहा था और कैसे? तो मैं आपको बता दूं कि उस समय ना कुछ लोग अपने पास में जो कुछ छोटी मोटी चीज़ें थीं, जैसे पेन का ढक्कन, ये सब चीज़ें जानवरों के पास फेंक कर उन्हें परेशान करने की कोशिश कर रहे थे। फिर आगे लिखा है, वह खेल देखकर तुम्हारे दिमाग में किस किस तरह के सवाल उठे। तो मैं तो उस समय छोटा था, पर मैं ये सोचता था कि जब वो जानवरों से ये सब खेल करवाते थे तो वो उन्हें तंग किया करते थे, तो क्या ऐसा करना ठीक बात है? क्या जानवरों को जंगल से हटा देना और अपनी दुनिया में ला करके उनसे अपने फ़ायदे के लिए सब काम करवाना सही बात है? मैं ये सब सोचता था। फिर मैं ये भी सोचता था कि इन जानवरों को जब खेल दिखा देने दिया जाता था, उसके बाद तो इन्हें पिंजरे में ही रखा जाता है, तो क्या उन्हें इस तरह से उनकी आज़ादी छीन कर जेल में बंद करना सही बात है? ये सारी चीज़ें उस समय मेरे दिमाग में आती थी। फिर आगे लिखा है, मान लो तुम एक जानवर हो जो कैद में है, अब तुम इन वाक्यों को पूरा करो। ठीक है ना? तो ये वाक्य यहाँ लिखे हैं, क्या लिखे हैं समझो। मुझे डर लगता है जब, यहाँ पे लिख सकते हैं कि जब मुझे जेल में बंद कर दिया जाता है और फिर मुझे मारा पीटा जाता है, खाना भी समय पर नहीं दिया जाता। फिर आगे लिखा है, मेरी इच्छा है कि मैं इस पिंजरे से जल्द ही आज़ाद हो जाऊं और वापस अपने उन दोस्तों साथियों के पास चले जाऊं जो जंगल में रहते हैं आज़ाद। मैं उदास होता हूं जब मुझे उनकी बहुत याद आती है या जब मुझे सही समय पर अच्छा खाना नहीं मिलता। अगर मौके, मुझे मौका मिलता तो मैं कब का इस पिंजरे को तोड़कर यहाँ से वापस अपनी दुनिया, अपने जंगल में चले जाता। मुझे यह बिल्कुल भी पसंद नहीं है कि बार बार मुझे छड़ी मार मार कर सर्कस में ये सब नाच नचाए जाते हैं मुझसे।
तो ये सब मेरे विचार थे दोस्तों, जो मैंने अभी आपके साथ साझा किए। आप चाहें तो अपने विचार भी विचार भी यहाँ पे साझा कर सकते हैं। अब देखो यहाँ पे एक छोटी सी जानकारी दी है, ठीक है। जानकारी को देखने से पहले आप देखो यहाँ पे नाम लिखा है सांपों के बारे में, नाग, दुबोइया, करैत, अफाई। अब पढ़ते हैं इसमें क्या मतलब है। क्या तुम जानते हो हमारे देश में पाए जाने वाले सांपों में से केवल चार तरह के सांप ही जहरीले होते हैं। ये हैं नाग, करैत, दुबोइया और अफाई। मैं आपको बताऊं, सांप जब किसी को काटता है तो उसके दो खोखले जहर वाले दांतों से उस व्यक्ति के शरीर में जहर चला जाता है। इस जहर से बचने का एक ही उपाय है कि जिस व्यक्ति को सांप ने काटा है उसे तुरंत जहर के असर को ख़त्म करने वाली दवाई यानी सीरम दी जाए। ये सीरम सांप के जहर से ही बनाई जाती है और सभी सरकारी स्वास्थ्य केंद्रों में ये मिल जाती है। अब आगे लिखा है, लिखो, सँपेरों के अलावा और कौन-कौन लोग अपनी रोज़ी रोटी के लिए जानवरों पर निर्भर होते हैं। तो मैंने देखा है, कुछ लोग आपने देखा है जो अपने साथ बंदर को रखते हैं, चौराहे पर बंदरों को नचाते हैं, है ना। आपने टीवी में तो देखा ही होगा, अगर आपने हकीकत में नहीं देखा तो तो मैं बताऊँ कि वो भी जानवरों पर निर्भर रहते हैं, है ना। इसके अलावा जो लोग हमारे यहाँ दूध देने आते हैं, दूध बेचने वाले जो भैया लोग हैं, वो भी जानवरों पर निर्भर हैं। गाय, भैंस आदि से दूध निकालते हैं, तभी तो हम लोगों को दे पाते हैं, है ना। तो ये सभी लोग अपनी रोज़ी रोटी के लिए इन जानवरों पर निर्भर हैं, और भी बहुत सारे। इसके बाद लिखा है सर्वे, जानवर पालने वालों का। अपने स्कूल या घर के आसपास कुछ ऐसे लोगों से बात करो जिन्होंने अपनी रोज़ी रोटी के लिए कोई जानवर पाला हो, जैसे तांगे के लिए घोड़ा, अंडों के लिए मुर्गियाँ आदि। तो ठीक है, मैंने एक बार पता किया था और पता किया था तो उन्होंने मुझे कुछ जवाब दिए। कौन सा जानवर है? तो उन्होंने मुझे बताया था कि वो जो है मुर्गी पालते हैं। ठीक है, कितने जानवर पाले हैं? तो उन्होंने कुछ 20 से 25 मुर्गियां उनके पास थी। क्या जानवरों को रखने के लिए अलग जगह है? हाँ, वो मुर्गियों को रखने के लिए एक अलग व्यवस्था करते थे। उनकी देखभाल कौन करता है? तो जब वो भैया घर में रहते हैं तब वो करते थे, और जब वो नहीं रहते थे तो उनकी पत्नी ये काम देखा करती थी। वे क्या खाते हैं? तो उन्होंने मुझे बताया था कि वो मुर्गियों को खिलाने के लिए उनका खाना और उन्हें खुला छोड़ देते हैं, तो वे खा लेती हैं आंगन में इधर उधर जहाँ उनको थोड़े समय के लिए छोड़ा जाता है। क्या कभी जानवर भी बीमार पड़ते हैं? तब पालने वाला क्या करता है? तो उन्होंने मुझे इस संबंध में कुछ खास जानकारी नहीं दी। उन्होंने मुझे बताया कि हाँ, कभी-कभी कोई एक आधी मुर्गी बीमार पड़ जाती है तो उसे अलग रखा जाता है और कभी-कभी अस्पताल में जो जानवरों का होता है उसे दिखा दिया जाता है। फिर लिखा है, इसी तरह अपने मन से और प्रश्न भी पूछो, तो आप पूछ सकते हैं। फिर लिखा है, अपने सर्वे की रिपोर्ट तैयार करो, कक्षा में पढ़कर सुनाओ।
अब देखो ये क्या लिखा है, बनाओ एक अनोखी कठपुतली। एक पुरानी जुराब लो, उसे चित्र में दिए तरीके से अपने हाथ पर पहन लो। आंखों के लिए दो बिंदी या बटन चिपकाओ। जीभ बनाने के लिए लाल कागज़ की पट्टी काट कर चिपका दो। पट्टी के दूसरे सिरे पर जीभ के लिए एक कट लगाओ। लग रहा है ना सांप? अब मज़े से इस कठपुतली से खेलो। अब यहाँ लिखा है हम क्या समझें। हम ये समझें कि सरकार ने कानून बना दिया है कि ना तो कोई जंगली जानवरों को पकड़ सकता है और ना ही उन्हें अपने पास रख सकता है। तुम्हें क्या लगता है, क्या ये कानून सही है या नहीं? अपने उत्तर का कारण बताओ और लिखो। तो देखो, मैं आपको ये बताता हूँ कि सरकार ने जो कानून बनाया है, है ना, वो इस बात को ध्यान में रख के बनाया है कि लोग ज़रूरत से ज़्यादा जानवरों के साथ ज़्यादती करते थे, ज़बरदस्ती उन्हें पिंजरे में रख देते थे, कैद करके रखते थे, है कि नहीं। लेकिन अब ये जो कानून बन गया है, इसकी वजह से हाथी, शेर और भी जंगली जानवर, भालू वगैरह, ये सब जो है क्या है, आज़ाद रहते हैं, जंगली जानवर है। हाँ, पालने के लिए जो जानवर हैं उन्हें पाला जा सकता है, जैसे कि गाय, भैंस आदि, है ना, ये सब पालतू जानवर कहलाते हैं। ठीक है, तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो समझ में आया होगा, है ना। इसी तरह के और वीडियोस देखना अगर आप चाहते हैं तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए Tiwari Academy को, और इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, ताकि वे लोग भी देख पाएँ, समझ पाएँ इस जानकारी को, है ना। बाकी मेरी आपसे जल्दी मुलाकात होगी अगली नई जानकारी के साथ अगले नए वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार।